बारिश, ठकान और भूख नहीं थमा मजबूरी का सफर जो ट्रेन से नहीं जा पा रहे हैं वो पैदल ही कदम बढ़ा रहे हैं क्योंकि वक्त और हालात ने तो वैसे भी पैरों में बेडियां जगर रखी है पूरे देश में त्राही त्राही मची है कहीं कोई बेटा खुद दूसरे बैल की जगह बैल गारी खीच रहा है तो कहीं कोई नंगे पाउं से इस गर्मी और धूप से लड़ते लड़ते सफर में ही शहीद हो रहा है पटरी पर चले तो ट्रेन से कड रहे हैं रोड पर चले तो एक्सिडेंट हो रहे हैं इस हालात के आगे ये महमारी का तर्दी मात खा जाए कोरोना संकटकाल में कई प्रवासी मजदूरों की घर पहुँचने से पहले ही जाना जा रही है ताजा मामला उत्तर प्रदेश के जहासी का सामने आया है जहां महराश्ट से बिहार जा रहे है मजदूरों के जथे में शामिल एक मजदूर की रास्ते में तबियत बिगरने से उसकी मौत हो गई और अंगाबाद ने पटरियों पर शोला मजदूरों की बली चढ़ गई मध्यप्रदेश के गुना में बस और ट्रक की टककर ने आठ मजदूरों को बेरहमी से मौत के घाट उतर दिया और नजाने कितनी जाने एक के करके सरकार की नाकाम्याभी को ललकारते हुए दम तोड रही है वर्तमान समय में सरकार की तरप से मजदूरों के लिए एलान किये गए राहत पैकेज पर नज़र डालें तो 20 लाग करोन रुपए के आर्थिक पैकेज के दूसरे हिस्से में गुरु आर को प्रवासी मजदूरों का विशेश तोर पर ख्याल लखा गया आठ करोन प्रवासी मजदूरों को अगले दो महीने के लिए मुफ्त अनाज दिया जाएगा एक ब्यक्ति को महीने में 5 किलोग्राम केहूं या चावल और 1 किलोग्राम डाल मिलेगी अगर किसी के पास राशन कार्ड नहीं है तो उसे इस योजना से दूर नहीं किया जाएगा उसे भी मुफ्त अनाज मिलेगा प्रवासी मजदूरों की पहचान करने उन्हें मुफ्त अनाज देने का काम राज्य सरकारे करेंगी इस पर 3500 करोंड रुपे का खर्चायेगा ये रकम केंद्र सरकार देगी जो प्रवासी मजदूर शहरों से पलान करके गाउं जा रहे हैं उनके रोजगार का भी इंतजाम सरकार ने किया है 1,87,000 गाउं में अब तक 2,33,000 लोगों के लिए मन्रेगा के तहट काम का बंदोबस्त किया गया है दैनिक मजदूरी को 182 रुपे से बढ़ा कर 202 रुपे तक कर दिया गया